Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे गुलाब जामुन मावे से, और बिल्कुल जैसे बाज़ार में गुलाब जामुन बन के आते हैं बिल्कुल वैसे ही बन के तैयार होंगे ये। देखते हैं इसके लिए हमें क्या सामग्री लगेगी। ये हमने आधा किलो मावा लिया है। जब भी आप मावा गुलाब जामुन बना रहे हो और आप मावा बाज़ार से ख़रीदने जाएँ, मावा लेकर आए, तो उससे हमेशा गुलाब जामुन का मावा मांगे। अगर आप गुलाब जामुन का मावा लेकर आएंगे तो वो उससे गुलाब जामुन बहुत अच्छे बनेंगे, ना फटेंगे ना कुछ होगा। और अगर आप सादा मावा लाएंगे उसमें घी बहुत ज़्यादा रहता है, तो वो आप जैसे गुलाब जामुन बनाएंगे कढ़ाई में डालेंगे वो फैल जाएंगे। इसलिए आप गुलाब जामुन का मावा लाएँ और मावे को ला के हमेशा इस तरह से चलनी से किस लें। आपको इसे कुछ भी नहीं, इसके सारे जो भी गुठलियाँ हैं सब टूट जाएंगे और एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। किसने से किसने पर इस तरह का मावा तैयार हो जाएगा। इसमें आप दो चम्मच अरारोट डाल रही हूँ मैं इसमें। आप चाहे तो बिना अरारोट के भी बना सकते हैं, पर इससे टूटने का बिल्कुल भी वो नहीं होता है और बहुत अच्छे गुलाब जामुन बन के तैयार होते हैं। बार बार मेहनत भी नहीं करना पड़ती है, एक ही बार की मेहनत में गुलाब जामुन बहुत अच्छे बन के तैयार होते हैं। ये आधा किलो मावे में मैंने दो चम्मच अरारोट डाला है, छोटे चम्मच, और इसको अच्छे से मसल के आटे जैसा गूँथ लेना है। इसको अच्छे से मसल मसल कर आप इसको इसका डो बना के तैयार कर लें। इस तरह से ये बन के तैयार हो जाएगा। अब इसकी हम एक लोई बना लेते हैं। पहले हम चाशनी बना लेते हैं। ये मैंने चाशनी बनने रख दी है। तीन कप चीनी ली है मैंने और डेढ़ कप पानी डाला है और इलायची पाउडर भी इसी में डाल दिया था। इसको अच्छे से उबालना है। इस चाशनी ना गा-, ज़्यादा गाढ़ी हो ना ज़्यादा पतली हो, बिना तार की चाशनी लगेगी। ये जब तक चाशनी बनती है, हमने जो गुलाब जामुन का आटा बना के तैयार किया है, हम उसकी एक लोई बना के डाल लेते हैं कि ये फट तो नहीं रही है। इस तरह की लोई मैंने बना के तैयार कर ली छोटी सी। पहले एक लोई डाल के देखेंगे। तो मैंने घी लिया हुआ है ये, और बिल्कुल धीमी आंच पे रखा है। धीमी आंच पे ही आप गुलाब जामुन बनाएं। अगर आपको लगता है कि तेज़ आँच ज़्यादा हो रही है तो आप गैस को बंद कर दें, फिर वापस गैस चालू करके धीमा कर दें। ये देखिए ये गुलाब जामुन कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। ना ये फटा है ना ये फैला है और ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। अब हम बाकी लोइयाँ भी बना के तैयार कर लेंगे। ये सॉफ्ट भी है, ये रखने के बाद ये चाशनी को बहुत अच्छे से सोक करेगा ये। अब हम बाकी गुलाब जामुन बना लेते हैं। साइज आप अपने हिसाब का रख सकते हैं, छोटा बड़ा, क्योंकि घी में डालने के बाद ये थोड़े से फूलते भी हैं। इसी तरह से हम सारी लोई बना गोलियां बना के रख लेंगे। <coughs> सारी गोलियां इसी तरह से बना के तैयार कर लेंगे। घी हमने गरम करने रख दिया था। बिल्कुल धीमी आंच पे हमें इसे बनाना है। सारे गुलाब जामुन की लोइयाँ आप गोलियाँ इसमें आप डाल दें। आप चाहे तो इसे चॉकलेट के गुलाब जामुन भी बना सकते हैं, मैं वो भी बता देती हूँ आपको। इस तरह से आप लोई बना लें। लोई में आप चॉकलेट, ये चॉको चिप्स आती है, ये आप इसके अंदर डाल के इसको अच्छे से बंद करके की गोली बना के तैयार कर लें आप। ये गुलाब जामुन खाने में बहुत टेस्ट लगते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। हमने गुलाब जामुन इसमें डाल दिए थे कढ़ाई में। गुलाब जामुन धीमे धीमे आँच पे हो रहे हैं। आप इन्हें कढ़ाई को या तो कढ़ाई को हाथ से थोड़ा थोड़ा गोल गोल घुमाएँ या चम्मच को साइड से डाल के किनारे किनारे को, के तेल को घुमा दे। चम्मच से किनारे के घी को आप थोड़ा सा घुमा दें तो जिससे सारे गुलाब जामुन घूम जाएँगे और एक जैसे कलर में बन के तैयार होंगे। जब गुलाब जामुन हल्के होते हैं तो ये ऊपर आ जाते हैं मतलब ये बहुत अच्छे बन के तैयार हुए ये घी में तैर रहे हैं ऊपर हम। इस तरह से आप चम्मच घुमाते जाएँ और अगर आपको लग रहा है आँच ज़्यादा हो रही है तो आप उसे बंद कर दें और थोड़ी देर बाद फिर से चालू कर दें तो ये अंदर तक पक जाएँगे और बहुत अच्छे बन के तैयार होंगे गुलाब जामुन। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया इसका। आप चाहे तो इसे और ज़्यादा कलर का ज़्यादा ब्राउन कर सकते हैं, मैं इसी कलर के निकाल लूँगी। ये अच्छे से हो गए हैं। ये देखिए अच्छे से बन गए हैं। कलर भी बहुत अच्छा आया है। आप कभी भी गुलाब जामुन को चाशनी में, गर्म चाशनी में ना डालें, चाशनी एकदम कुनकुनी होना चाहिए, तभी आप गुलाब जामुन इसमें डालें। ये चाशनी थोड़ी सी ठंडी हो गई है और इसमें तार नहीं है, लेकिन ये गाढ़ी है, पर इसमें कोई भी तार नहीं है। अब इस चाशनी में हम एक एक करके गुलाब जामुन डाल देंगे। चाशनी को आप हमेशा कुनकुना रखें। अगर आप गर्म गुलाब जामुन निकाल के डाल रहे हैं तो चाशनी ठंडी हो, नहीं तो गुलाब जामुन एकदम नरम, अजीब से नरम हो जाएँगे, एकदम गोल नहीं रहेंगे। सारे गुलाब जामुनों को आप इसमें डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। जब गुलाब जामुन चाशनी पूरी सोख ले, इसी तरह से सारे गुलाब जामुन इसमें डाल के आप छोड़ दें। मैंने सारे गुलाब जामुन चाशनी में डाल देते हो, चाशनी पूरी पड़ जाएगी उसमें आराम से। ये देखिए बन के तैयार है। मैंने बाउल में निकाल लिए गुलाब जामुन। ये बहुत अच्छे बन के तैयार हुए हैं। खाने में टेस्टी भी हैं, सॉफ्ट भी हैं, एकदम मार्केट जैसे। मैं आपको एक गुलाब जामुन काट के दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट बना है और चाशनी भी इसके अंदर तक गई है। देखिए ये कितने आराम से कट गया है और अंदर जालियाँ भी हैं इसमें, चाशनी अच्छे से गई हुई है अंदर। ये बहुत अच्छे बन के तैयार हुए हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। इसने चाशनी अंदर तक सोख ली अच्छे से। Thank you.